सो आइए, so 100 is invested at the rate 4%। अब ब्रांचेस निकलेंगे 100 4, फिर वापस से 100 4, और यहां से 4 4 into 0.04 and so on. क्योंकि अब क्या होगा, अब ब्याज पे भी ब्याज मिलना चालू हो जाएगा, राइट। जब ब्याज पे ब्याज मिलेगा तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, compound interest.